आज की जो चर्चा का प्रभुख विश्य है वो जहारखंड की सामाजी संस्कृतियम बिस्ष्ट पहचान से आने वाले जो पीटी के प्रसन है उनसे है तो इसका जो पहला प्रसन है कि जहारखंड में कितने पतिसत लोग गाउं में रहते हैं तो इसका पहला अप्सन है कि आनवे दूसरा चेनवे और तría सरहनध है और चので इसका जो सही उत्तर पहला एकानवे यानि जहारखंड क्रम अग्रामिन प्रधान जो है वो राजय है जहां एकानवे प्रतिस ए जो है वो जनसंख्या गाउं में रहती है बाकी जो九 से जार गाओं है 5,000 के करीब पंचायत हैं लेकिन जो प्रमुक सहर है वो दो से उपर की जनसंख्या में हैं बाकि यहाँ जो जन संख्या है वो ग्रामी जन क्या है तो इसका जो पहला उतर है का नब पर्तिश्चत हो सही है दूसरा प्रसन है कि इन में से कौन सा मिलान गलत है अब इस प्रकार के प्रसन के लिए हमें सा तैया रहना चाहिए क्योंकि इन में से कौन गलत है कौन सही है या निमीन लिखित में से कौन कथन गलत है सत्य है सत्य इस प्रकार के प्रसन की बारंबरता दिखोती है तो इसका जो पहला मिलान है सरूल परफ दूसरा जो इसका पहला जो उप्षन है सरूल परफ इसका मिलान है पहला की बारपे हिजूरे साले सालू दूसरा मंडा परफ जिसका मिलान है जायरे न तो यह एक प्रकार से जार्खन के प्रभ है और उनमें जो गाए जाने वाले जो बिशेश गीत होते हैं तो उसका मिलान है इसमें से कौन गलत है तो चुंकि सब गीत को तो जानना यहां शक है नहीं लेकिन कुछ को आप जान सकते हैं तो यहां जो इसका दूसरा उपसन है मंडपर्व में जो इसका मिलान है जायरे नाकफेनी रत्चु तो अगर आप यहां प्रोसेस ऑप इल्लिमेशन यह थोड़ा सा बुद्धिर लगाए तो पकड़ सकते हैं कि यह जायरे नाकफेनी रत्चु यानि यह जो रत्च सब्द है यह तो आप पकड़ सकते हैं यहां कि रध मेला से सम्बंदित है, जो कि विसिसकर जो जहार कंड में आपको रध मेला सभी जगाह पर होता है लेकिन अतिहासिक जहांची है राची के जगनादपूर जहां कि जो नाक वंसी शासक जो एनी साथ है नाक फेनी सासक उन्होंने यह शुरू कराया था वो मंदिर भी सब्सक्राइब उन्होंने बनवाया तो इस प्रकार से यह जो गीत है मंदापरफ का वो गीत गलत है उप्षन में सरहूल में जो सालू सब्सक्राइब उसे आप देखिया कि साल्प रिक्ष है सकूअ उनकी महताब होता दिख है वहां से पकड़ सकते हैं कर्मा में धसना कर्मा कि यह का उन्हों बना माइटि दसी रहे तो डाली मिटी सब चीजों पर ज़्यादा जो दिया आता है और जनी सिकार जो की बारावरस में इस्तरी उद्वारा होता है मन śm zona Rep. कि इसमें बेटी जनम आयो धंगरी तो इसमें जो बेटी जनम के बारे में यानि बेटी की भी सिस्ता हो इस तरी भी सिस्ता हो और महिला सस्दी करने एक प्रकार से यहां इसका गीत के माधिम से आप देखेंगे तो यह एक लंबा-लंबा गीत है अब ऐसा है कि जो अधुनिक सोस कि हम पढ़े कहां से तो हमारे जो जारकन के प्रसीद लेखक हैं चिंतक हैं गिर्दारी राम गोंचो जी उनकी पुष्टक में जो है आप इन सब चीजों को पढ़ सकते हैं उनके टेक्स्ट बुक में लिखा हुगा है तो इसका जो दूसरा उप्शन है मंदाप्रव सही है अ भादा पोटा ठेंगा गप्चोल गोगो राणी एवं घापी क्या है तो पहला जारकन के मुख्य पकवान दूसरा जारकन के लुप्त प्राइगीद तिसरा जारकन के लुप्त प्राइख खेल और चौंथा इस्थानिय पवन जारकन के स्थानिय पवन तो इसका जो तीसरा कि जहारखन के लुप पराए खेल है अब हादा पोटा में ठेंगा अप्चुल में यह नाम सी है कर आप पकड़ सकेंगे इसको कि छोटे में आप जब इसके खेलते थे जब बहुत सारे खेलोने नहीं होते थे पहले ग्रामिन प्रविस में हो तो इस प्रकार से आप चीजों क को हम खेलते तो तरिक नाम हमें नहीं मालूम तब घापी में जैसे अब होता कि कि बालू के आड़ बना कर हम कोई लकडी का टुकड़ा रखते हैं उसे खोजते हैं तो इस प्रकार के खेल अब चुंकि वीडियो गेम सा गया है मोबाइल सा गया है तो इसमें बच्चों का क क्यों लेबल बड़ता है लेकिन आग की रोशनी खराब होती है शरीर भी खराब होता है उसे और मन की बात में हमारे प्रतान मंत्री ने जो प्रमपरागत खेलोनों पर भी जूर दिया है तो इसका जो तीसरा ऑप्सन है जहारकन के लुप्त प्राय खेल वो सही है अगला प इसका जो पहला उप्सन है शिल्प जन जाती अब देखिए कि जो महली जन जाती है वहां सरही के लाके च्छितर में आप आएंगे कि जो बास से जुड़े उत्पात जो है वो उनको बनाती है लोहरा जो है जो लोहा से हो या पथर से संबंधित चीज़ों को बनाती है तो इस प्रकार से जो हमारा इनका जो प्रमपरागत इतिहास है जन जातियों का एक प्रकार से आप लें तो प्रमपरागत आरक्षा ववस्ता जो आरम से अपने इसी ओदोगिक और लगू उतपादी काईयों से जुड़ी हुई है जो कि बरसों से इसके पुर्खे जो है इस ज जञ्कार्वाएं इसकाम को करते आ रहे हैं और वह के परकार से डह्षता अपने आने वाले संस Wrightly को दे रहे हैं तो इस प्रकार से जहार hypoth Corner में जो जन जातियों का बरगी में वर्गी करन वो यूद्वार्जाओं को बिंदद प्रकार मुंगा नाद को कृसक लेका लेकिन जो महली है करमाली है सिल्फ जन जाती है अब जिसे मैंने गायक जन जाती बताया अगर आप इतिहास को पढ़ें थोड़ा सा ब्रियत रूप में आप पूरे वर्ल्ड इतिहास को अगर आप देखें आप आरेयन के संदर में पढ़ें या सिंदो के संदर में पढ खाजरा जो है जन जाती है तो वो जन जाती चुंकि वो अब जाती का रूप ले चुकी है तो उनमें जो है गायन फिर फिल्मी जो है नाटक का प्रस्तुस्ति करन उसके बाद कला संस्कीति से जुड़ना चुंकि अफगनिस्तान में तालिमान के करने से अब काफी बैंड है लेकिन आरम अगर इसके इतिहास को दिखा जाए तो एक प्रकार से लगातार जो है वो उसी कारे को करते हा रहे हैं अब जो आप अगर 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 आप बड़े होंगे ध्यान में तो समाज कलियान का जो रामा उजाक की पुस्तक थी उसमें भी आपको मिलेगा कि जो से लेवल पे चला और उसमें बहुत मितलब ऐसा नहीं कि अनादर का भाव था उसको आदर के इस्टी से देखते थे वो बहुत दिनों तक जो है कला संकिती को उसने वहन किया और उसका प्रस्तुती करन किया जो क्लासिकल निर्थे हैं उससे जुड़ी हुई बाते हैं आप Uummer उसका जो पहला उक्सन है सिल्प और सही है अग्ला पसन में को निमिलकित में से किस जन जाती में तलाक की प्रक करिया पत्ते को फाड़ कर की या तो पहला खड़िया दूसरा संथार्थ्सरा भूमिज चौन्था हो रहा है तो इसका जो तीसरा उप्शन है भूमिज, भूमिज में आप देखेंगे कि चुंकि आप तो आधुनिक समाज आ गया है, इसकी प्रक्रिया कोटकचरी के माधम से होती है, लेकिन इनमें जो अपना स्थानी स्वासासन है, वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि ये पत्ते क फाल कर जो है तलाक लेते हैं, उसकी घुसना करते हैं, एक प्रकार से ये प्रथा है, तो इसका तीसरा उप्शन भूमिज सही है, अगला प्रसन है कि देशाओली व्यवस्था में किसकी बली दी जाती है, पहला मानो, दुसरा बकरी, तीसरा भहेंस, चौथा बोदा, तो इ किस लिवस्था में 12 साल में जो ये प्रार से भूत और पुरखों की पुजा है, जिसमें की बहेंस की बली जाती है, उसे उसी स्थांपर गड़ दीया जता है, तो इसका जो तीसरा उप्शन है, वहेंस वो सही है, अगला प्रसन है कि इनमें से कौन सा मिलान गलात है, पहला तिसरा नर्सिंग मेला जिसका मिलान है चैवासा तो इसका जो गलत मिलान है वो चौथा जगनाथ मेला चैवासा का है जगनाथ मंदिर का जो रत मिला है वो इतासी कुरूप से राची में जगनाथ पूर में होता है काफी बड़ी संख्या में लोग वहां सामिल होते है ऐसे छिटपूर मेला तो रत में आपको हर जगा दिखिएगा चैवासा में जारी बाग में जमशिदपूर में लेकिन अगर बड़ा मेला लिया जया जगनाथ मेला जिसे राच्की मेला का दर्जा दिया जता है तो वो आपको राची का जगनाथ मेला है और बाकी जो हतिया मेला है नुन्बिल मेला है नर्सिंग मेला है या दुमका कहिजिला मेला ये भी राच्की मेला है तो इन में से जो चौथा इ वो दूसरा नौ परतिस्चत है, चुंकि अभी अलग सरना कूट में ये सब बाते बहुत सामने आ रही है, आगे जाके जब जनगन्ना होगी तो वहां बहुत सी बातों को अलग-अलग किया जाएगा, तो कई बार ऐसा यहां होता है, हरकंड की संस्किती में ये टकरावट दे उसके बाद इसाई धरम का प्रभाव है, और भी बहुत सारे वीचार धराएं उसका प्रभाव है, तो अधिकतर हम देखेंगे कि हिंदू और इसाई धरम का प्रभाव बहुत मिलेगा, तो यहां जो मूल अपनी संस्किती है, वो कोड ना होने के माधियम से, और उसमें व् सभ्यता में नहीत होती है, उसके अपने सभ्य विचार होते हैं, जो पुस्तक के रूप में होते हैं, उनमें सभ्य संस्किती का एक लीडर्सिप होता है, निर्थित तो होता है, मुझे ऐसा कोई दिखता नहीं है अभी कि आप जहारखंड में बोलें या पूरे भारत में ब इतना पुराना समाज है, जन जाती है समाज है, उसमें अभी तक वो अगर मांग के लिए उसको लड़ रहे हैं, अपनी चीजों की को व्यवस्थित करने के लिए, कोड के लिए, तो बड़ा दुर भागे की बात है, तो उसमें चीनित करना है इन सब बातों को, तो अपने जो मूल संस्किती में ऐसा ना हो कि आने वाली संस्किती जब आएगी, आने वाला जो बहुत से होगा, वहाँ ये सरनाही लुप्त हो जाए, लोग अदिकते रिसाई बन जाए, या हिंदू धर में मर्ज हो जाए, या किसी भी विचार धरा को अपना ले, तो ये जो परसन ह है, इससे बहुत बातें सामने आती है, मेंस के दिश्टी कोन से, तो इसका जो दूसरा उप्सन है, नौपरति से तो वो सही है, अगला प्रसन है कि हिंदू भादर पक्ष माम है, कौन से जिन जाती है, पूजा होती है, पहला कर्मा, दूसरा सरूल, तिसरा माग है, और चौ आर्मा जो है, आप उसको देखीगा कि वो भादो के समय आता है, चौनकि हिंदू का जो भादर पक्ष है, उस समय जो है, या तेवहार जाकन में जन जातीयों द्वारा जो है, वो बनाया जाता है, और इससे बहुत ब्रियत्र स्तर पर पाएंगे कि यहां जो है, लोग इसे बनाते हैं, इसमें देखने को हमें मिलता है कि जो सुबा से साम खेतों पर जो हल जो ताई है, बुनाय रुपाई, निकाई में जो लोगों का बीच जाता है समय, तो उससे जो है एक प्रकार से जो भादो में, यानि भादो का कादो आप सुनिएगा, सड़क बनाया है, तो भाद, सुकल, पक्ष तिर्टिया है, तो समय जो है ये तेवार आता है, समय तीच का भी तेवार आता है, तो इस समय बहुत सारे जो है वो गीत गाये जाते हैं, और धूब दुवन दीप चला कर जो है वो भक्ति भाव जो है वो इसमें जो है वो पेस किया जाता है, और करम कथा यानि करम का संदेश है उसके महादेम से जो है लोगों को संस्किति से आउगत कराया जाता है जो कथा वाचक होते हैं उसके पीछे पुरानी कहानी बताते हैं करम की डाली के महतों को स्थापित करते हैं तो इस प्रकार जो इसका जो सही उतर है वो पहला करमा है अगला प झी जिए रदूसरा पाडिया टीसरा चीक फोंता घूंड तो इसका जो दूसरा ओंट है पहाड़िया तो इतने जो गोतर व्यवस्था चुमकि एक वुच्छतर बात है कि जैंजातियों की जो बिसिसता है वह गोतर व्यवस्था से बलक्षित होती है लेकिन उनमें यह दिखता नहीं है चुंकि आप अगर उनके इतिहास को देखें तो पहाड़िया मूमेंट आगर आप पढ़ते हैं तो जैसे सौरिया पहाड़िया है मलेर पहाड़िया है तो यह जो संथाल प्रगना के आरम में हिली एरिया में रहते थे उसके बाद जब बिटिस आये तो चुंकि पहाड़िया बहुत एग्रिसिव थे और पहाड़ा भी विद्रों आप अगर पढ़े तो डाल विद्रों के समय पहाड़िया विद्रों को आप पढ़ेंगे एक समय में हो रहा है वो तो वहाँ जो बिटिस विवहतकारी नीती का उन्होंने किया और संथालों के माध्यम से इन्हें रिप्लेस किया जो जंगाल महाल थी तो वहाँ इसी स्तित्या आगई कि पहाड़िया और संथालों के बीच भी संगर्ज देखने को मिलते हैं सिर्फ बिटिस और जिंजातिय के बीच नहीं है थोड़े अगर उसको इतिहास को आप बुक में पड़े जैसे जो वीरतलवार की पुष्टक है या जारकन की समर्गा था या कि धरी राम गोंजू की पुष्टक है या वीरोतम की पुष्टक है तो वहाँ वो संकर साब को दिखेगा तो उनमें जो एक गोत्रिये विवस्था यह एक गोत्री विवस्था भी नहीं हो इस रूप में उन्होंने उसे लिया और इस प्रकार जो है वो विवस्था वहां विक्सित नहीं हो पाई तो इसका जो दूसरा ऑप्सन है भाड़िया हो सही है